इस कहानी की शुरुआत में हम एक स्कूल बस को देखते हैं, जिसके अंदर कई तरह के मॉन्स्टर मौजूद हैं। उन्हीं लोगों के साथ उनकी टीचर भी होती हैं, जो उन सभी की गिनती कर रही होती है। इस दौरान हम एक छोटे से मॉन्स्टर को देखते हैं, जो उस बस के अंदर फंस चुका था, जिसका नाम माइक है। यह इतना छोटा था कि वह अपने हाथों से दरवाज़ा भी नहीं खोल पा रहा था। किसी तरह उसे बाहर लाया जाता है। उनकी टीचर आज उन सभी मॉन्स्टर को इसके फ्लोर घुमाने के लिए लाई है, जहां पर कुछ बड़े मॉन्स्टर एक टेलीपोर्ट के जरिए इंसानी दुनिया में जाकर छोटे बच्चों को डराते हैं। इसके बाद सभी मॉन्स्टर बच्चों को अंदर लेकर जाया जाता है, जहां पर और भी कई बड़े बड़े मॉन्स्टर मौजूद होते हैं, जिन्हें देखकर सारे मॉन्स्टर बच्चे बहुत खुश होते हैं, क्योंकि वह मॉन्स्टर बहुत ही ज्यादा सक्सेसफुल होते हैं। इसी कारण सारे मॉन्स्टर बच्चे भी उन्हीं की तरह बनना चाहते हैं। तभी एक बड़ा मॉन्स्टर उन सभी बच्चों के पास आता है और उन सभी मॉन्स्टर को मोटिवेट करने लगता है और उन लोगों को बताता है कि वह monster university में पढ़ा करता है। वहीं पर उसे इतनी अच्छी एजुकेशन मिली कि वह आज एक बहुत ही खतरनाक स्केरी मॉन्स्टर बन चुका है और वह सभी बच्चों को भी उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए रेफर करता है। इसके बाद सारे मॉन्स्टर इकट्ठा हो जाते हैं, क्योंकि अब उन्हें बारी बारी से टेलीपोर्ट के जरिए इंसानी दुनिया में जाकर बच्चों को डराकर वहां से उन बच्चों की चीखने की रिकॉर्डिंग लेकर आना था। इन रिकॉर्डिंग का इस्तेमाल वह एक ईंधन की तरह करते हैं, जिससे उन लोगों को पावर मिलती है। माइक बहुत छोटा था, इस कारण वह इन सब चीजों को देख नहीं पा रहा था। इस दौरान हम देखते हैं कि मॉन्स्टर लिजार्ड टेलीपोर्ट के जरिए इंसानी दुनिया में पहुंचता है तो माइक भी उसके साथ साथ वहां पहुंच जाता है। हालांकि इस बात की जानकारी उस मॉन्स्टर को भी नहीं थी, लेकिन बाहर मौजूद सारे मॉन्स्टर इस बात के बारे में जान चुके थे। इसके बाद जब मॉन्स्टर इंसानी दुनिया से वापस आता है तो उसे पता चलता है कि माइक भी उसके साथ गया था। इस बात से उस मॉन्स्टर को बहुत खुशी होती है, क्योंकि उसे लगता है कि माइक बहुत ही ज्यादा चालाक और इंटेलिजेंट मॉन्स्टर है। इसके बाद हमें माइक को दिखाया जाता है जब monster university पढ़ने के लिए जा रहा है, जहां उसे तरह तरह के बड़े छोटे मास्टर नजर आते हैं। वह सब चीजें देखकर बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड था। वह देखता है कि वहां मौजूद मॉन्स्टर की टीम उसे अपनी तरफ करना चाहते हैं ताकि उनकी टीम और मजबूत हो सके। उसी दौरान माइक देखता है कि यूनिवर्सिटी में एक स्कूल गेम भी ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। इस गेम के दौरान जो भी उस गेम को जीतेगा उसे एक ट्रॉफी दी जाएगी और इससे पता चलेगा कि वह कितना ज्यादा पावरफुल है। इसके बाद हम देखते हैं कि माइक अपने हॉस्टल रूम में जाता है और उसे वहां पर रेंडल नाम का एक मॉन्स्टर मिलता है, जो उसका रूम पार्टनर है। रेंडल एक बहुत ही अच्छा मास्टर था। वह तुरंत ही माइक से दोस्ती कर लेता है और अगले दिन माइक अपनी पहली क्लास के लिए जाता है, जहां उसके टीचर सभी मॉन्स्टर की क्लास ले रहे थे, जिस दौरान वह उन सभी को एक अच्छा स्कोर मॉन्स्टर बनाने के लिए मोटिवेट करते हैं और उन्हें तरह तरह की चीजें बताते हैं कि वह किस तरह से अच्छा मॉन्स्टर बन सकते हैं, जिससे लोग उनसे डरें। इसके बाद उस यूनिवर्सिटी की डेन एबिगेल को देखते हैं, जो सभी बच्चों को मोटिवेट करने वहां आई थी, लेकिन इस दौरान वह सभी बच्चों को बताती है कि अगर उन लोगों के अंदर मॉन्स्टर जैसी क्वालिटी नहीं है तो वह अभी भी यहाँ से जा सकते हैं, क्योंकि वह नहीं चाहती कि यूनिवर्सिटी में एक डरपोक और बिना काम का कोई मॉन्स्टर यहाँ पर रहे। यह सभी बच्चों को बुरी तरह से डरा देती है और कहती है कि जो भी बच्चा पहले सेमेस्टर को क्लियर करेगा वही आगे यहाँ पर पढ़ेगा। हर एक मॉन्स्टर बुरी तरह से डरा हुआ था और किसी न किसी तरह से वह एक अच्छा मॉन्स्टर बनने का सोचने लगता है।
डीन के जाने के बाद प्रोफेसर नाइट एक बार फिर से वहां मौजूद बच्चों को पढ़ाने लगते हैं। इस बीच हम माइक को देखते हैं, जो प्रोफेसर नाइट के हर एक सवाल का जवाब बड़े अच्छे से दे रहा होता है। यहाँ हमें पता चलता है कि माइक बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट है। तभी हम वहाँ पर जेम्स नाम के दूसरे मॉन्स्टर को देखते हैं, जो देखने में बहुत ही बड़ा था। दरअसल जेम्स के फादर और ग्रैंडफादर दोनों ने ही इस यूनिवर्सिटी में फेमस स्केरी मॉन्स्टर के नाम से जाने जाते हैं, जिन्होंने बहुत नाम कमाया था। इसके बाद हमें माइक को दिखाया जाता है, जो अपनी पढ़ाई को लेकर बहुत फिक्र करने लगा है, क्योंकि उसे इस सेमेस्टर में अच्छे नंबर लाने हैं, तभी वह इस यूनिवर्सिटी में आगे बढ़ पाएगा। वह अपना टाइम टेबल सेट करने लगता है। इसी दौरान जेम्स वहां पर आ जाता है, क्योंकि वह उसका एक छोटा सा मॉन्स्टर पिग जो उसके लिए एक खिलौना था वह माइक के रूम में आ गया था। वह उसे पकड़ने के लिए माइक के रूम में आया था। माइक यह सब देखकर जेम्स को वहां से जाने के लिए कहता है, क्योंकि वह नहीं चाहता कि उसकी पढ़ाई में कोई दखल डाले। जेम्स ने उस मॉन्स्टर को पकड़ने की कोशिश करने लगता है, लेकिन इस दौरान जेम्स का मॉन्स्टर माइक के बूट आकर अपने साथ वहां से भाग जाता है। इस कारण जेम्स और माइक उस छोटे से मास्टर को पकड़ने के लिए उसके पीछे भागने लगते हैं। वह दोनों उस मास्टर को पकड़ने के लिए बाहर निकल जाते हैं, जहां पर सारे मॉन्स्टर मौजूद थे। इस दौरान इस अफरा तफरी को देखकर यहाँ मौजूद सारे मॉन्स्टर बहुत ज्यादा एंजॉय कर रहे थे। थोड़ी देर बाद जेम्स उस छोटे मास्टर को पकड़ लेता है, जिस कारण वहाँ मौजूद सारे मास्टर जेम्स को एप्रिशिएट करने लगते हैं। हालांकि उस मास्टर को पकड़ने में माइक ने भी उसकी मदद की थी, लेकिन यह बात किसी को पता नहीं चलती। अब माइक जेम्स से नफरत करने लगता है। इसके बाद हम देखते हैं कि माइक अपनी प्रिपरेशन में पूरी तरह से लगा हुआ है और हम जेम्स को भी देख पाते हैं, जो उसे कड़ी टक्कर देने में पीछे नहीं रहता। वह भी माइक की तरह हर चीज में उससे आगे रहना चाहता है। इधर उस यूनिवर्सिटी का सबसे फेमस रोज ग्रुप जेम्स को अपने ग्रुप में इनवाइट करता है, क्योंकि जेम्स एक बहुत ही खतरनाक और इंटेलिजेंट मॉन्स्टर था। जॉन के टीम में आने पर उन्हें बहुत फायदा पहुंचाता। माइक भी टीम में शामिल होना चाहता था, लेकिन उसका साइज छोटा होने के कारण उसे टीम में नहीं लिया जाता, क्योंकि वह उन लोगों के किसी काम का नहीं था। कुछ दिनों बाद सेमेस्टर एग्जाम का समय आ जाता है, जहां जेम्स और माइक दोनों मौजूद होते हैं, लेकिन इसी बीच उन दोनों के बीच बहस हो जाती है और उनमें एक जोरदार फाइट होती है। इसी कारण पास में रखा हुआ वह सिलेंडर जो डीन का था, जिसमें वह रिकॉर्डिंग स्टोर किया करती थी, वह दोनों अनजाने में उसे डिस्ट्रॉय कर देते हैं, जिस कारण डीन बहुत भड़क जाती है और माइक को बहुत भला बुरा सुनाती है। वह उसे बताती है कि वह अपनी जिंदगी में कभी भी एक अच्छा मॉन्स्टर नहीं बन सकता। इसके बाद जेम्स को भी वह कहती है कि वह अपने खानदान का नाम बदनाम कर रहा है, क्योंकि उसके फादर और ग्रैंडफादर तो एक बहुत फेमस मॉन्स्टर थे और वह उन दोनों से बिल्कुल अलग है। इस कारण जेम्स और माइक को एक दूसरी क्लास में भेज दिया जाता है, जहां पर इन्हीं दोनों की तरह कई बेकार मॉन्स्टर पढ़ा करते थे। इसके बाद हमें माइक को दिखाया जाता है, जो बहुत ही ज्यादा उदास था, क्योंकि डीन ने उसकी बहुत ज्यादा बेइज्जती की थी और वह किसी भी तरह डीन को गलत साबित करने के लिए और एक अच्छा मॉन्स्टर बनने का एक मौका चाहता था। तभी उसे स्कैरी गेम कॉम्पिटिशन के बारे में याद आता है, इस कारण वह उस कॉम्पिटिशन में भाग लेने के लिए उसी तरफ जाता है जहां पर वह गेम चालू होने वाले थे। लेकिन तभी माइक वहां पहुंचता है और ऑर्गेनाइजर से कहता है कि उसे भी इस गेम में भाग लेना है ताकि वह साबित कर सके कि वह कितना अच्छा मास्टर है, क्योंकि यहाँ पर लोग उसे बेकार ही समझते हैं। वहां पर डीन भी मौजूद होती है जो कि इन बातों को सुनकर उसे कहती है कि वह किसी भी काम का नहीं है और यह गेम उसके बिल्कुल भी लायक नहीं है। यह बातें सुनकर और अपनी बेइज्जती सुनकर माइक डीन को बताता है कि वह अपने आप को साबित करना चाहता है। अगर डीन को लगता है कि वह बेकार है तो वह डीन को भी गलत साबित करेगा, लेकिन उसे एक मौका चाहिए। अगर वह इस गेम में जीत गया तो उसे दोबारा अपनी सेमेस्टर क्लास को ज्वाइन करने का मौका मिलना चाहिए। डीन भी इस डील के लिए मान जाती है और माइक को कहती है कि अगर तुम इस गेम को जीत गए तो तुम्हें दोबारा सेमेस्टर क्लास में जाने का मौका दिया जाएगा, लेकिन अगर तुम इस गेम को हार गए तो तुम्हें इस यूनिवर्सिटी से ही बाहर कर दिया जाएगा। यह सुनने के बाद माइक राजी हो जाता है क्योंकि उसे अपने ऊपर पूरा यकीन था। उसे कहीं न कहीं लग रहा था कि वह डीन को गलत साबित कर देगा और उन सभी लोगों को भी जो इसे बेकार समझते हैं। इसके बाद किसी तरह से माइक अपनी टीम बनाने के लिए वहां मौजूद कुछ मास्टर को अपनी टीम में शामिल होने के लिए कहता है, लेकिन हम देख पाते हैं कि उसकी टीम में कुछ ऐसे मेंबर हो चुके थे जो बिल्कुल ही काम के नहीं थे, जो गेम को जिताने में माइक की बिल्कुल भी मदद नहीं कर पाते, लेकिन उसे इस चैलेंज को जीतना ही था और सभी लोगों को गलत साबित करना था। इस कारण वह उस टीम को बना लेते हैं, लेकिन अभी भी उसे एक खिलाड़ी की जरूरत थी। वह वहां मौजूद सारे मोस्टर से कहता है कि उसे अभी भी एक खिलाड़ी चाहिए, कोई है जो इस गेम में उसकी जीतने में मदद करेगा। तभी हम देखते हैं कि वहां मौजूद सारे मास्टर में से कोई भी माइक की टीम में शामिल नहीं होना चाहता था क्योंकि उसकी टीम बहुत कमजोर थी। लेकिन जेम्स जो वहीं मौजूद था वह माइक की टीम में आने के लिए मान जाता है क्योंकि उसे भी डीन को गलत साबित करना है। हालांकि माइक उसे अपनी टीम में नहीं लेना चाहता था क्योंकि वह उसे अपना एक दुश्मन समझता था, लेकिन उसके पास और कोई चारा नहीं था, इस कारण वह उसे अपनी टीम में ले लेता है। इसके बाद में सारे टीम मेंबर को दिखाया जाता है जो अपनी टीम का नामकरण भी कर लेते हैं और अपनी टीम का नाम ओके रखते हैं। या हम सारे टीम मेंबर्स को देख पाते हैं जिनमें जेम्स और माइक दोनों ही ऐसे खिलाड़ी थे जो हर एक सिचुएशन में सिर्फ टीम को ही जिताना चाहते थे, लेकिन बाकी के मेंबर ऐसे नहीं थे। लेकिन अब उन लोगों को यह गेम खेलना ही था, चाहे वह हारे या जीते, क्योंकि अगर माइक गेम हारेगा तो उसे यूनिवर्सिटी से बाहर कर दिया जाएगा। अगले दिन सारी टीमों को अपने पहले टास्क में हिस्सा लेने के लिए बुलाया जाता है, जहां उन्हें कुछ ऐसे खिलौनों के बीच से गुजरना था और दूसरी तरफ जाना था। वह खिलौने बहुत ही ज्यादा खतरनाक थे जो अगर किसी मॉन्स्टर की बॉडी पर पड़ते तो उनकी वह बॉडी पूरी तरह से हर्ट होती। सभी टीमें पूरी तरह से तैयार होती है। इधर जेम्स और माइक को भी देख पाते हैं जो उन खिलौनों के बीच में से गुजरने के लिए और उस गेम को जीतने के लिए दोनों बहस कर रहे होते हैं, क्योंकि दोनों ही अपने आप को बेहतर बता रहे थे। वह दोनों एक टीम की तरह नहीं खेल रहे थे। इधर सारी टीम एक साथ मिलकर खेल रही थी। कुछ देर बाद चैलेंज स्टार्ट होता है और हम देखते हैं कि माइक की टीम उस चैलेंज को पूरा नहीं कर पाई और हार गई। इस हार के बाद माइक पूरी तरह से समझ चुका था कि वह इतनी आसानी से इस गेम को नहीं जीत सकता। इस कारण वह अपने सारे टीम मेंबर्स को आगे के चैलेंज के बारे में बताने लगता है और उन्हें तैयार करने लगता है कि उन्हें किस तरह से उस चैलेंज का सामना करना है। अब सारे मेंबर्स भी उसकी बातों को सुन रहे थे और अगले दिन उनका अगला चैलेंज उन्हें दिया जाता है, जहां सारी टीम को लाइब्रेरी में मौजूद एक स्टैचू के पास लगे हुए उनकी टीम के फ्लैग को निकाल कर लाना था, लेकिन इस दौरान वह किसी तरह की कोई आवाज़ नहीं कर सकते थे। उन्हें बिना आवाज़ के स्टैचू के पास लगा हुआ झंडा निकाल कर लाना था, जिस पर उनकी टीम का नाम लिखा हुआ था। माइक को लग रहा था कि वह इस चैलेंज को पूरी तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। यहाँ माइक और उसकी टीम को देखते हैं, जो फ्लैग की तरफ धीरे धीरे आगे बढ़ रही थी, लेकिन जेम्स जो उन सारे मेंबर्स के सबसे पीछे खड़ा हुआ था, वह उनकी स्लो स्पीड को देखकर बहुत ज्यादा इरिटेट हो जाता है। इस कारण वह वहां से सीधा भागते हुए उस फ्लैग को लेने के लिए जाता है और सीढ़ियों से चढ़कर वह फ्लैग निकालने लगता है, लेकिन अम्बैलेंस होने के कारण वह सीढ़ी से नीचे गिर जाता है, जिस कारण वहां मौजूद लाइब्रेरी का मॉन्स्टर उस पर हमला करने लगता है। लेकिन तभी माइक और उसके साथ ही किसी तरह से उस मॉन्स्टर को डिस्ट्रैक्ट करते हैं और उसका ध्यान भटका आते हैं। इसी बीच वह अपने उस फ्लैग को भी निकाल लेते हैं और इस दौरान वह जेम्स को भी उस मौत से बचा लेते हैं और इस तरह से वह इस चैलेंज को पूरी तरह से कंप्लीट करके जीत जाते हैं। इसके बाद माइक और उसकी टीम को पता चलता है कि अब उन लोगों को डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा क्योंकि उन्होंने इस चैलेंज को कंप्लीट करके एलिमिनेशन राउंड क्लियर कर लिया है और वह अब चारों टीमों में सेकंड नंबर पर है और पहले पर रोड टीम है जो हमेशा ही इस गेम को जीतते आ रही है। इसके बाद माइक और उसके टीम के मेंबर बहुत ज्यादा खुश थे क्योंकि उन्हें लग रहा था कि कहीं न कहीं वह इस गेम को जीतने के बहुत करीब आ गए हैं। तभी उन लोगों के पास कुछ लड़कियां आती है जो उनको स्केयर पार्टी के लिए इनवाइट करती है। जीत का मौका था और खुशी का मौका था, इस कारण माइक अपने सारे साथियों के साथ उस पार्टी में चला जाता है, जहां पर माइक के सारे दोस्त बहुत एंजॉय करते हैं। लेकिन हम जेम्स को देख पाते हैं जो उदास वहीं खड़ा हुआ था, लेकिन तभी माइक की टीम का एक मेंबर उसके पास आता है और किसी तरह से जेम्स को भी डांस के लिए मना लेता है। इसके बाद जेम्स वहां पर बहुत अच्छा डांस करता है और बहुत एंजॉय करता है। इसके बाद माइक उसी रूम में जाता है जहां पर हॉल ऑफ फेम में कुछ स्केरी लेजेंड की पिक्चर्स और कुछ ट्रॉफियां रखी हुई थी। उन्हें ट्रॉफी में इसके गेम्स की ट्रॉफी भी रखी हुई थी जो जीतने वाली टीम को दी जाएगी। यह जानने के बाद माइक और ज्यादा एक्साइटेड हो जाता है और उसे लगने लगता है कि वह लोग ही इस ट्रॉफी को जीतेंगे। इसके बाद माइक अपने सारे दोस्तों के पास आता है। हम टीम के कैप्टन को देख पाते हैं, रो की टीम के सभी मेंबर्स को अप्रिशिएट करता है और उन्हें बधाई देता है कि वह लोग बहुत अच्छा खेले। दरअसल रोड टीम उनका मजाक उड़ आना चाहती थी और उन्हें शर्मिंदा करना चाहती थी। वह माइक की टीम के सारे मेंबर को इकट्ठा करके उनके ऊपर बहुत सारा पेंट डाल देते हैं, जिस कारण वह पूरी तरह से एक स्क्रीन की बजाय एक क्यूट से दिखने वाले मास्टर में तब्दील हो जाते हैं। और रोड टीम भी यही चाहती थी कि पूरी यूनिवर्सिटी में लोगों को पता चल जाए कि वह टीम के सारे मेंबर क्यूट मॉन्स्टर हैं, न कि स्केरी मॉन्स्टर। इसके बाद उन लोगों के बहुत सारे फोटो के लिए की जाती है और उन्हीं फोटो को वह लोग पूरे यूनिवर्सिटी में चिपका देते हैं। सभी लोगों को पता चल जाता है और सभी लोग उन सारे मॉन्स्टर का बहुत मजाक उड़ाते हैं। माइक के टीम मेंबर बहुत ज्यादा दुखी होते हैं, इस कारण वह माइक का साथ छोड़ देते हैं क्योंकि उन्हें लग रहा था कि माइक के कारण ही उन लोगों का मजाक बन रहा है। लेकिन माइक हार नहीं मानने वाला था, इसलिए वह अपने सारे टीम मेंबर्स को फिर से इकट्ठा करने के लिए कोशिश में लग जाता है और वह सारे टीम मेंबर्स को लेकर स्कैरियर फ्लोर पहुंच जाता है, जहां वह सभी को बताता है कि वह किस तरह से एक स्केरी मॉन्स्टर बन सकते हैं और उन्हें क्या क्या करना है। वह अपने सारे टीम मेंबर्स को बताता है, वो उनके अंदर विश्वास जागता है कि वो भी कम नहीं है। यह जानने के बाद सारे मेंबर्स बहुत खुश थे क्योंकि माइक उनके लिए बहुत कुछ कर रहा था, उन्हें कई चीजें ऐसी सिखा रहा था जो उन्होंने पहले कभी सीखी नहीं थी। दरअसल माइक पहले भी टेलीपोर्ट के जरिए इंसानी दुनिया में जा चुका था और उसे पता था कि इंसानों के बच्चों को डराकर ऑडियो वहां से कैसे लेकर आनी है। दरअसल उनका अगला चैलेंज टेलीपोर्ट वाला था, जहां उनको इंसानी दुनिया में जाकर इंसानी बच्चों को डराकर रिकॉर्डिंग दर्ज करानी थी। अगले दिन उन लोगों का वह चैलेंज स्टार्ट हो जाता है, जहां उन्हें इंसानों की दुनिया में भेजा जाएगा और उनको ज्यादा से ज्यादा रिकॉर्डिंग करके वापस आना होगा और जो भी ज्यादा रिकॉर्डिंग कराएगा वही विनर कहलाएगा। इसके बाद माइक के टीम मेंबर और टीम के मेंबर बारी बारी से उसके रूम में जाकर आवाज रिकॉर्ड करने लगते हैं। इस दौरान हम जेम्स और रेंडल को देखते हैं। रेंडल जो रोड टीम का हिस्सा था, जेम्स का उसी के साथ मुकाबला था। वह जेम्स के साथ ही उस रूम में जाता है, जहां हम देख पाते हैं कि जेम्स रेंडल को बड़ी आसानी से हरा देता है क्योंकि उसकी रिकॉर्डिंग बहुत आई थी। इस कारण सारे टीम मेंबर्स बहुत खुश होते हैं। इसके बाद दोनों टीमों के कप्तान की बारी थी, माइक और रोड टीम के कप्तान की। यह दोनों उस रूम की तरफ आगे बढ़ते हैं, जहां पहुंचने पर माइक सोचने लगता है कि वह किस तरह से यह गेम जीतेगा और एक सोच में पड़ जाता है। तभी दोनों बड़ी तेजी से वहां मौजूद उस इंसानी बच्चे को डराने लगते हैं और बाहर मौजूद सारे लोग वहां से रिजल्ट का वेट कर रहे थे कि सबसे ज्यादा रीडिंग किस टीम के कप्तान की होगी। थोड़ी देर बाद वहां पर रीडिंग ऐड हो जाती है, जिससे ओके टीम का खुशी का कोई ठिकाना नहीं था क्योंकि माइक ने रोड टीम के कैप्टन से ज्यादा रिकॉर्डिंग प्राप्त की थी और वह इस गेम के इस चैलेंज को जीत चुका था। उन्होंने इस पूरी प्रतियोगिता को भी जीत लिया था। उन्होंने रोड टीम जो पिछले कुछ सालों से जीतते आ रही है उसे हरा दिया था। इसके बाद उन सभी के टीम के मेंबर्स को वह ट्रॉफी दी जाती है जिसके लिए माइक और उसके साथियों ने बहुत मेहनत की थी। सभी लोग बहुत खुश थे, लेकिन इधर हम माइक को देखते हैं जो बिल्कुल भी खुश नहीं था क्योंकि उसे यकीन नहीं हो रहा था कि वह रोड टीम के कैप्टन से ज्यादा रेटिंग कैसे ला सकता है और वह भी इतनी ज्यादा। इस कारण वह उसे रूम के सिमुलेटर रूम में जाता है, जहां उसे पता चलता है कि किसी ने चैलेंज स्टार्ट होने से पहले ही माइक की रीडिंग को हाई कर दिया था ताकि वह जीत सके। तभी हम वहां पर जेम्स को देख पाते हैं और माइक को भी इस बारे में पता चल जाता है कि जेम्स ने वह रीडिंग बनाई थी। माइक उसे पूछता है कि आखिर उसने ऐसा क्यों किया, तो वह उससे कहता है कि वह नहीं चाहता था कि उसका दोस्त माइक यह गेम हार जाए, इसके लिए वह बहुत मेहनत कर रहा था। इसी कारण उसने उस रूम में आकर बिना माइक को बताए रेटिंग हाई कर दी ताकि उसका दोस्त जीत जाए। यह सुनने के बाद माइक जेम्स पर बहुत ज्यादा गुस्सा करता है और जेम्स को बताता है कि वह अपनी मेहनत के दम पर जीतना चाहता था, न कि बेईमानी करके। और जेम्स ने उसे बेईमान साबित कर दिया। वह चाहता था कि वह लोगों के सामने खुद को साबित करें, लेकिन वह भी सिर्फ मेहनत से है, न कि इस तरह की कोई चीटिंग करके। माइक बहुत ज्यादा गुस्सा होता है, इस कारण वह जेम्स को वहीं छोड़कर वहां से चला जाता है। इसके बाद जेम्स को भी अपने किए पर बहुत दुख होता है। उसे लगता है कि उसने बहुत बड़ी गलती कर दी। इधर माइक को देखते हैं जो बहुत ज्यादा उदास है, लेकिन अब वह डिसाइड करता है कि वह अपने दम पर एक बहुत खतरनाक मॉन्स्टर बनेगा। इस कारण वह टेलीपोर्ट होकर इंसानों की दुनिया में पहुंच जाता है, जहां वो एक गर्ल्स हॉस्टल में पहुंचता है, जहां बहुत सारी गर्ल्स मौजूद थी। वह सभी लड़कियों को डराने की कोशिश करता है, लेकिन छोटा होने के कारण माइक से कोई भी नहीं डरता। इस कारण वह लड़कियां पुलिस को कॉल करके वहां बुला लेती है।
इधर मॉन्स्टर की दुनिया में भी पता चल चुका था कि माइक टेलीपोर्ट होकर इंसानों की दुनिया में जा चुका है। इस बात की जानकारी जेम्स को भी मिल चुकी थी, उसे अपने दोस्त की फ़िक्र होती है। इस कारण वह भी अब इंसानों की दुनिया में जाने का डिसाइड करता है और टेलीपोर्ट होकर वह भी उसी गर्ल्स हॉस्टल में पहुँच जाता है, जहाँ उसे माइक मिलता है, जो अपने साथ उसे वहाँ से ले जाना चाहता था, लेकिन तभी वहाँ पर पुलिस वाले आ जाते हैं। जेम्स और माइक दोनों मिलकर उन पुलिस वालों को और वहाँ मौजूद लड़कियों को डराकर उन्हें चीखने के लिए मजबूर कर देते हैं, जिस कारण यूनिवर्सिटी में रखे हुए वह सारे कैन बड़ी तेज़ी से बनने लगते हैं, जिनमें वह ठीक होने लगती है। वह इतनी तेज़ी से भागने लगते हैं कि वहाँ मौजूद सारे कैन भर चुके थे और ओवरफ्लो होने के कारण वह एक एक करके फूटने भी लगते हैं। डीन को यह सब देखकर बड़ी हैरानी होती है, क्योंकि यूनिवर्सिटी के इतिहास में कभी भी किसी ने इतना ज़्यादा ईंधन प्रोड्यूस नहीं किया था जितना जेम्स और माइक ने किया है। सारे केस भर चुकी थी। डीन बहुत परेशान थी कि कहीं वहाँ रखी हुई सारी केन एक एक करके ब्लास्ट न हो जाए। इस कारण वह माइक और जेम्स को इंसानी दुनिया से वापस ले आती है, जहाँ वह उन दोनों को देखकर बहुत खुश होती है और उन दोनों पर प्राउड फील करती है, क्योंकि उन्होंने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। इतनी ज़्यादा एनर्जी किसी मास्टर ने कभी यूनिवर्सिटी के लिए नहीं की थी। वह उन दोनों को उस यूनिवर्सिटी का सबसे स्केरी मॉन्स्टर अनाउंस कर देती है। दोनों बहुत खुश होते हैं और उन दोनों को उसी यूनिवर्सिटी में एक जॉब भी मिल जाती है। वह दोनों वहीं पर काम करते हैं और इसी के साथ यह मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। गाइस, इस मूवी का नाम है मोस्ट यूनिवर्सिटी और अगर आपको यह मूवी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thanks for watching.